सभी साथियों को नमस्कार, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल गुरुजी में। आइए शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में हम सेविंग के कुछ पॉपुलर इन्वेस्टमेंट को कंपेयर करेंगे, जैसे कि fixed deposit यानी कि FD, public provident fund यानी कि PPF, national pension scheme यानी कि NPS और mutual funds. Mutual funds के साथ ही equity linked saving scheme यानी कि elss की भी चर्चा करेंगे। इस वीडियो में सेविंग के इन इन्वेस्टमेंट की हम छह मापदंडों के आधार पर तुलना करेंगे। इसमें पहला है रिस्क फैक्टर, दूसरा है लिक्विडिटी यानी कि कितनी आसानी से हम इन्वेस्टमेंट में से पैसा वापस निकाल सकते हैं, तीसरा है टैक्स बेनिफिट्स, चौथा है उसके रिटर्न्स, पांचवा है टाइम लिमिट और छठा है गोल यानी कि किस कार्य के लिए इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि हर इन्वेस्टमेंट के अपने लाभ और हानि होते हैं। हर इन्वेस्टमेंट को एक अलग कार्य के लिए प्रयोग किया जा सकता है। तो इस वीडियो में हम यह समझने का प्रयास करेंगे कि कौन सी इन्वेस्टमेंट को हमें किस कार्य के लिए प्रयोग करना चाहिए। आप इस वीडियो में बने रहिए। आइए सबसे पहले हम fixed deposit की बात करते हैं। यह एकदम सिंपल सा इन्वेस्टमेंट है और सभी लोगों को इसके बारे में मालूम है। आप किसी भी बैंक या पोस्ट ऑफिस में जाकर अपनी fixed deposit करा सकते हैं। इसमें रिस्क फैक्टर भी काफी कम होता है। यहाँ पर अब FD की लिक्विडिटी की बात करें तो इसमें लिक्विडिटी काफी हाई होती है। आप अपना पैसा कभी भी जमा करा सकते हैं और कभी भी निकाल सकते हैं। अब FD के टैक्स बेनिफिट की बात करें तो सेक्शन 80C में पाँच साल की जो FD होती है, जिसमें पाँच साल का लॉक इन पीरियड होता है, उसमें आपको टैक्स रिबेट मिल जाती है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यह टैक्स रिबेट वाली FD हो चाहे ये नॉर्मल FD हो, उसका जो इंटरेस्ट आपको मिलता है वह इंटरेस्ट टैक्सेबल होता है। अब यहाँ पर क्योंकि इंटरेस्ट टैक्सेबल होता है तो अगर आपकी FD सात आठ परसेंट का आपको रिटर्न दे रही है और आप बीस परसेंट या तीस परसेंट की टैक्स रेंज में आते हैं तो आपको जो इंटरेस्ट मिल रहा है वह इंटरेस्ट कम हो जाएगा। इसलिए हम यह मान के चल सकते हैं कि टैक्स कटने के बाद आपको FD में पाँच छः परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न नहीं मिल पाएंगे। ये रिटर्न्स महंगाई या मुद्रास्फीति को लगभग मैच कर पाते हैं। इसका मतलब यह हुआ कि आपको जो इंटरेस्ट मिल रहा है वह बस महंगाई या मुद्रास्फीति के बराबर है और वास्तव में आपको कोई खास कमाई नहीं होती है। अब बात करते हैं public provident fund यानी कि ppf की। कोई भी व्यक्ति अपना ppf account बैंक के अंदर खुलवा सकता है। ppf के अंदर रिस्क फैक्टर काफी कम है क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट की बैकिंग मिल जाती है। वहीं अगर हम लिक्विडिटी की बात करें तो इसमें लिक्विडिटी बहुत कम होती है क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट करनी होती है। ppf में आपको पंद्रह साल तक के लिए निवेश करके रखना पड़ता है। पार्शियल विड्रॉल यहाँ पर केवल इमरजेंसी केसेस में ही होता है।
ppf में टैक्स बेनिफिट की बात करें तो यहाँ पर भी आपको सेक्शन 80C में टैक्स रिबेट मिलती है। और ppf का दूसरा फायदा यहाँ पर यह है कि आप जब भी पैसा निकालते हैं, चाहे आप पार्शियल विड्रॉल कर रहे हैं, चाहे आप लास्ट में पैसा निकालते हैं, तो जब भी आप पैसा निकालते हैं तो इसमें मिलने वाले इंटरेस्ट पर किसी भी तरीके का कोई टैक्स नहीं लगता है। यानी कि इसका मतलब यह हुआ कि अगर ppf में 8% का रिटर्न मिल रहा है तो इसमें आपको एग्जैक्ट 8% का ही रिटर्न मिल जाता है। महंगाई या मुद्रास्फीति को लगभग 5-6% की दर से मान सकते हैं, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ppf में जो रिटर्न मिल रहा है वह महंगाई या मुद्रास्फीति को लगभग बीट कर रहा है, परंतु कोई खास बेनिफिट नहीं हो रहा है। अगर आप थोड़े ज़्यादा रिटर्न्स कमाना चाहते हैं तो आपके लिए दो ऑप्शन हैं। एक है nps यानी कि national pension scheme और दूसरा है mutual funds. सबसे पहले हम बात करते हैं nps की, और nps में यहाँ पर मैं टीयर वन अकाउंट की बात कर रहा हूँ जो कि आपका पेंशन अकाउंट होता है। यहाँ पर अगर रिस्क फैक्टर की बात करें तो FD और PPF के कंपैरिजन में यहाँ पर रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा होता है, क्योंकि इसमें आपको इक्विटी में निवेश करने का भी मौका मिलता है। इक्विटी में आप मैक्सिमम 75% तक इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं लिक्विडिटी की। यहाँ पर हम जितने भी इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं उनमें से nps में लिक्विडिटी सबसे कम है, क्योंकि nps से आप Retirement तक पैसा नहीं निकाल सकते हैं। इसमें आप इमरजेंसी केस में केवल तीन बार ही पैसा निकाल सकते हैं। आज अगर आप 30 साल के हैं तो आपको 60 साल की एज में ही पैसा मिलेगा। चलिए बात करते हैं टैक्स बेनिफिट की। सेक्शन 80C के अंदर जो डेढ़ लाख की टैक्स रिबेट मिलती है उसमें nps भी एक ऑप्शन है। यहाँ पर भी आप nps में डेढ़ लाख का निवेश करके टैक्स रिबेट ले सकते हैं। इसी के साथ साथ सेक्शन 80 C C D one B में आपको पचास हजार की एडिशनल टैक्स रिबेट भी मिल जाती है। अगर आप सरकारी या प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारी हैं तो nps में एम्प्लॉयर की तरफ से जो कंट्रीब्यूशन होता है उसके ऊपर भी आपको सेक्शन 80 सी सी डी टू में टैक्स बेनिफिट मिल जाते हैं। इस प्रकार सभी इन्वेस्टमेंट्स को कंपेयर करें तो nps में टैक्स बेनिफिट सबसे ज्यादा है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि Retirement के टाइम पर आपके nps अकाउंट में जो भी बैलेंस होता है उसमें से आपको 40% पेंशन के लिए एन्युटी में इन्वेस्ट करना पड़ेगा और 60% तक आप मैक्सिमम लंप सम अमाउंट ले सकते हैं। 60% तक का lump sum amount tax free होता है, लेकिन हर महीने मिलने वाले पेंशन के अमाउंट पर आपको इनकम टैक्स स्लैब के हिसाब से आपकी जितनी भी इनकम बनेगी उस पर टैक्स देना पड़ेगा।
आइए अब बात करते हैं रिटर्न्स की। NPS में आप 8 परसेंट से लेकर 13 परसेंट तक के रिटर्न्स की आशा कर सकते हैं, क्योंकि इक्विटी में आपको करीब 15 परसेंट का एवरेज रिटर्न मिल जाता है। तो अगर आपने 75 परसेंट इक्विटी में डाला है तो आपकी जो एवरेज रिटर्न्स है वह लगभग 13 परसेंट के आसपास बन जाती है। अगर आप NPS में निवेश कर रहे हैं तो आप आराम से मुद्रास्फीति को बीट कर सकते हैं। इन्फ्लेशन या मुद्रास्फीति 5-6 परसेंट का होता है और आप यहाँ पर अगर 10 परसेंट से ज़्यादा रिटर्न्स कमा रहे हैं तो आप इन्फ्लेशन को काफ़ी आसानी से बीट कर देंगे। आइए अब बात करते हैं mutual fund और elss की। सबसे पहले रिस्क फैक्टर की बात करते हैं। mutual funds में रिस्क फैक्टर ज़्यादा होता है क्योंकि इसमें इक्विटी का पोर्शन अधिक होता है। यह अब आप पर डिपेंड करता है कि आप 100 परसेंट इक्विटी में जाना चाहते हैं या इससे कम परसेंट में। और लॉन्ग टर्म में देखें तो शेयर मार्केट ऊपर ही जाती है। अगर हम लिक्विडिटी की बात करते हैं तो mutual funds में लिक्विडिटी बहुत हाई होती है। आप इसमें कभी भी पैसा डाल सकते हैं और अपना पैसा कभी भी निकाल सकते हैं। टैक्स बेनिफिट्स की बात करें तो equity linked saving scheme जिसके अंदर तीन साल का लॉक इन पीरियड होता है, उस पर आपको सेक्शन 80C में टैक्स रिबेट मिल जाती है। सेक्शन 80C में डेढ़ लाख की जो लिमिट है उसमें elss भी एक ऑप्शन होता है। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अब mutual funds और elss में जितने भी रिटर्न्स आपको मिलेंगे और अगर आपकी एक साल से ऊपर की इन्वेस्टमेंट हो गई है तो उसके ऊपर 10 परसेंट का long term capital gain tax लग जाता है। यहाँ पर अगर हम रिटर्न 15 परसेंट मान लेते हैं तो 10 percent long term capital gain tax लगने के बाद आपको साढ़े तेरह परसेंट का ही फायदा होगा। लेकिन यह भी काफी अच्छे रिटर्न्स हैं और इन्फ्लेशन यानी मुद्रास्फीति को आप आसानी से बीट कर सकते हैं। सेविंग के इन चार इन्वेस्टमेंट की हमने चार मापदंडों के आधार पर तो तुलना कर ली है। अब हम एक बार यह भी देखते हैं कि कौन सी इन्वेस्टमेंट हमें कब यूज करनी चाहिए। यह दो पैरामीटर पर निर्भर करता है। पहला है टाइम लिमिट, यानी कि कितने समय में आप पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, और दूसरा है रिक्वायरमेंट, यानी कि हमें आने वाले टाइम में किस चीज के लिए पैसा चाहिए होगा। इसके लिए यहाँ पर चारों इन्वेस्टमेंट का एक कंपैरिजन चार्ट बना लिया है। fixed deposit या FD में रिस्क फैक्टर तो काफी कम है और लिक्विडिटी भी बहुत ज्यादा है, यानी कि आप जब चाहे पैसा डाल सकते हैं और जब चाहे पैसा निकाल सकते हैं। लेकिन FD के टैक्स बेनिफिट्स काफी कम हैं और रिटर्न्स भी कुछ खास नहीं हैं। इसलिए आप FD का इस्तेमाल छह महीने से दो साल के कम समय के गोल्स के लिए कर सकते हैं। जैसे कि आने वाले दो सालों में आप बाइक खरीदना चाहते हैं या किसी वैकेशन पर जाना चाहते हैं, किसी की शादी आ रही है, या फिर आप कोई लैपटॉप या कैमरा खरीदना चाहते हैं और इसके लिए पैसा इकट्ठा करना चाहते हैं, तो आप FD में अपना सेविंग करना शुरू कर सकते हैं। इसमें आपको कुछ ना कुछ इंटरेस्ट मिलता रहेगा और पैसा भी इकट्ठा हो जाएगा।
अब ppf में रिस्क फैक्टर तो काफ़ी कम है, लेकिन लिक्विडिटी भी बहुत कम है। आप 15 साल से पहले ppf से पैसा नहीं निकाल सकते हैं। ppf में कम से कम 15 साल के लिए निवेश किया जाता है। ppf के टैक्स बेनिफिट्स ज़्यादा हैं, लेकिन रिटर्न्स कम ही मिलते हैं। तो आप ppf का इस्तेमाल लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए कर सकते हैं, जैसे कि आने वाले 15-20 सालों में आपके बच्चों की हायर एजुकेशन का इंतजाम करना है या बच्चों की शादी करनी है, तो उसके लिए ppf एक अच्छा ऑप्शन है। और Retirement के लिए भी ppf के माध्यम से प्लानिंग कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई मेडिकल इमरजेंसी आती है तो उसके लिए भी ppf से पैसा निकाल सकते हैं। आइए अब बात करते हैं nps की। nps में रिस्क फैक्टर थोड़ा ज़्यादा है और लिक्विडिटी भी बहुत कम है, लेकिन nps के टैक्स बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं और रिटर्न्स भी काफ़ी अच्छे हैं। इसमें आपका पैसा Retirement पर ही मिलेगा, तो इसमें आप लॉन्ग टर्म गोल के लिए निवेश कर सकते हैं। आइए अब देखते हैं mutual funds को। यहाँ पर रिस्क फैक्टर ज़्यादा है, लेकिन लिक्विडिटी भी बहुत ज़्यादा होती है, यानी कि आप कभी भी अपना पैसा निकाल सकते हैं। mutual funds के टैक्स बेनिफिट्स बहुत कम हैं, लेकिन रिटर्न्स काफ़ी अच्छे हैं। टाइम लिमिट की बात करें तो आपको mutual funds में 2-3 साल से ज़्यादा समय के लिए निवेश करके रखना चाहिए। अगर आपको 2-3 साल से कम समय में ही पैसा चाहिए तो अच्छा है कि आप mutual funds के बजाय FD में पैसा डालें, क्योंकि FD में ना तो आपका कैपिटल डेप्रिशिएट होगा और ना ही आपका कैपिटल रिड्यूस होगा। mutual funds के लिए आप मिड से लॉन्ग टर्म के गोल सेट कर सकते हैं, जैसे कि आपको गाड़ी खरीदनी है या घर के लिए डाउन पेमेंट इकट्ठी करनी है, बच्चों की शादी या मेडिकल इमरजेंसी के लिए भी आप mutual funds में निवेश कर सकते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं एक और लाभदायक जानकारी के साथ। नमस्कार।